अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, आप सबका मेरे चैनल पे वापस से स्वागत है। गोल्ड कल जहाँ खुला था ऑलमोस्ट वहीं चल रहा है, ज़्यादा कोई मूवमेंट हुआ भी नहीं है गोल्ड में। कल जो खुला था गोल्ड तकरीबन सत्रह सौ तिहत्तर चौहत्तर पे खुला था, उसके बाद ज़्यादा कुछ मूवमेंट लिटरली ही नहीं हुआ है। ऐसा लग रहा है कि मैं मंडे मॉर्निंग का video बना रहा हूँ, ना कि ट्यूसडे मॉर्निंग का। इनफैक्ट डॉलर इंडेक्स में काफ़ी मूवमेंट हुआ, डॉलर इंडेक्स ऊपर भी गया था, नीचे भी आया, लेकिन गोल्ड में कोई मूवमेंट नहीं हुआ। ये बहुत एक इंटरेस्टिंग सिनारियो चल रहा है दो तीन वीक से कि डॉलर इंडेक्स ऊपर भी जा रहा है तो भी गोल्ड कभी रुक जा रहा है, डॉलर इंडेक्स नीचे जा रहा है तभी भी गोल्ड रुका हुआ है। थोड़ा सा ध्यान रखिएगा गोल्ड में ट्रेडिंग कर रहे हैं तो। मार्केट का सपोर्ट रेजिस्टेंस चेंज नहीं हुए हैं, कल वाले ही हैं। आज मैं लिख के नहीं बता रहा हूँ because काफ़ी जो सब्सक्राइबर्स हैं वो क्या कर रहे हैं कि वो आखिरी में जा रहे हैं video के और स्क्रीनशॉट लेके बस उनका काम ख़त्म। ऐसा करने से वो पूरा video नहीं देखते हैं और उससे मेरे चैनल को काफ़ी नुकसान होता है। यूट्यूब रिकमेंडेशन रिकमेंडेशन देना बंद कर देता है। तो इसलिए आज मैं आज से सपोर्ट रेजिस्टेंस जो है वो आपको बोल के मिलेंगे, लिख के नहीं मिलेंगे। हाउएवर आज का जो सपोर्ट है वो सत्रह सौ अड़सठ डॉलर का है, सेवनटीन सिक्सटी एट डॉलर का। अगर गोल्ड इसके नीचे गया और सस्टेन किया तो सत्रह सौ पचास और सत्रह सौ चालीस तक जा सकता है। आज का रेजिस्टेंस है सत्रह सौ छियासी डॉलर का, इसके ऊपर जाता है तो सत्रह सौ नब्बे और सत्रह सौ अट्ठानवे तक जा सकता है। एक बहुत अच्छा रेजिस्टेंस गोल्ड का जो है सत्रह सौ अट्ठानवे का भी है। अगर इसके ऊपर जाता है और सस्टेन करता है तो तैयार रहिएगा अट्ठारह सौ बीस और अट्ठारह सौ पचास के लिए। फ़िलहाल गोल्ड का ट्रेंड पॉजिटिव है तो अवॉइड कीजिएगा सेल करना। अब आते हैं सिल्वर पे। सिल्वर का चार्ट है, छब्बीस डॉलर बीस सेंट चल रहा है, रेजिस्टेंस इसका छब्बीस तीस है। मैंने अपनी शाम की स्ट्रीमिंग पे भी बताया था, जो लोग नए हैं उनको बता दूं कि मैं इंडियन टाइमिंग के हिसाब से पौने आठ बजे अपने दूसरे चैनल पर लाइव स्ट्रीम करता हूं, आपके सवालों के जवाब भी देता हूं। उस चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, उसे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, अपने सवाल उस चैनल पे पूछ सकते हैं। आज का रेजिस्टेंस है छब्बीस डॉलर तीस सेंट। इसके ऊपर निकलती है सिल्वर और सस्टेन करती है तो छब्बीस सत्तर और सत्ताईस डॉलर तक जा सकती है। आज का सपोर्ट रहेगा पच्चीस नब्बे का, इसके नीचे अगर सस्टेन करती है तो पच्चीस साठ और पच्चीस बीस तक जा सकती है। गोल्ड और सिल्वर दोनों का ट्रेंड वीक है जब तक रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं होते हैं, तो ख्याल रखिएगा गोल्ड जब तक पॉजिटिव नहीं होगा जब तक सत्रह सौ छियासी ब्रेक नहीं करेगा, सिल्वर जब तक पॉजिटिव नहीं होगी जब तक छब्बीस तीस ब्रेक नहीं करेगी। mcx के लेवल कम्युनिटी पोस्ट में मैं दोपहर को एक बजे डाल दूंगा। अब आते हैं crude oil पे।
यह है crude oil का चार्ट, बासठ डॉलर चल रहा है। अच्छा एक लो बनाया था साठ पचास का, अगर आपको याद हो तो कल मैंने आपको सपोर्ट दिया था। अभी फ़िलहाल बासठ डॉलर चल रहा है, एक अच्छी रिकवरी सी लग रही है इस crude oil में, हो सकती है। तो आज का रेजिस्टेंस सपोर्ट देखते हैं। आज का crude oil का सपोर्ट रहेगा साठ डॉलर पचास सेंट का। आज का रेजिस्टेंस रहेगा बासठ डॉलर अस्सी सेंट का। Crude oil पॉजिटिव जोन में एंटर हो चुका है तो सेलिंग थोड़ा सा अवॉइड कर लीजिएगा। इनफैक्ट अगर crude oil जो है साठ पचास के नीचे जाता है तो ही वीक होगा, अदरवाइज मार्केट एक बार मुझे लग रहा है कि तिरसठ डॉलर तक जा सकती है, तो थोड़ा सा ख्याल रखिएगा। अब आ जाते हैं यूरो पे। यह है यूरो का चार्ट जो अभी लोडिंग हो रहा है, बट मेरे पास ऑलरेडी लोड हो चुका है। बीस अस्सी चल रहा है, वापस करते हैं। बीस अस्सी चल रहा है। डॉलर इंडेक्स जो है एक बार 90.98 तक चला गया था, जिसकी वजह से बीस साठ के आसपास का लो बनाया। अगर आपने मेरा कल का video देखा हो या शाम की स्ट्रीमिंग देखी हो तो मैंने आपको सपोर्ट बीस पचास का दिया था। अभी फ़िलहाल आज का रेजिस्टेंस है इक्कीस बीस का और आज का सपोर्ट रहेगा सेम बीस पचास का। ये दोनों रेजिस्टेंस सपोर्ट मैंने अपने शाम की स्ट्रीमिंग में भी दिए थे, तो अगर आप स्ट्रीम नहीं देखते हो तो आपको ज़रूर देखनी चाहिए, क्योंकि उसमें मैं रिवाइज़ करता हूँ लेवल्स मार्केट के हिसाब से शाम को। अभी यूरो जो है वो वीक जोन में है, लेकिन मैं कोई सेलिंग नहीं सजेस्ट करूँगा जब तक बीस पचास ब्रेक नहीं करती। डॉलर इंडेक्स पे नज़र रखिएगा, अगर इक्यानवे ब्रेक होता है डॉलर इंडेक्स तो काफ़ी पॉजिटिव हो सकता है और यूरो गिर सकता है। इंटरेस्टिंगली डॉलर इंडेक्स का जो पॉजिटिव होना है उससे आजकल गोल्ड पे कोई असर नहीं पड़ रहा है, तो थोड़ा सा कॉशियस रहिएगा अगर आप gold silver में काम कर रहे हो तो। अब चलते हैं बिटकॉइन की तरफ, जिसको काफ़ी फ़ायदा हुआ है, काफ़ी खुश हो गए हैं बिटकॉइन वाले, बिकॉज आज तो दस परसेंट चौंसठ हज़ार डॉलर सॉरी चौवन हज़ार डॉलर चल रही है। फाइनली पॉजिटिव जोन में आ चुकी है बिटकॉइन। आज का सपोर्ट है इक्यावन हज़ार आठ सौ डॉलर का, आज का रेजिस्टेंस है पचपन हज़ार दो सौ डॉलर का। बिटकॉइन पॉजिटिव जोन में है तो सेल अवॉइड कीजिएगा। अगर आप ये video अभी तक देख रहे हो और लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मेरी पेड सर्विस लेने के लिए आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो, नंबर डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। इस video को आप शेयर भी कर सकते हो, शेयर का बटन दे रखा है, आप व्हाट्सएप पे शेयर कर सकते हो, फेसबुक पे शेयर कर सकते हो। लाइव मार्केट के अपडेट्स के लिए Telegram और Twitter पे फॉलो कर सकते हो, सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर दे रखे हैं। मिलूंगा शाम के video में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।